Dear friends and dear students, very very good morning and you are most welcome to Indian Style English channel. Friends, ये जो हमारी क्लास होगी ये spoken English पे बेस्ड है, spoken English पे बेस्ड है और ये हमारी फर्स्ट क्लास है। आज से हम कोर्स शुरू कर रहे हैं spoken English का यूट्यूब पर। तो पहले मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा भाषा की। भाषा के जैसे रूप होते हैं भाई, स्पोकन लैंग्वेज होती है, रिटन लैंग्वेज होती है या सिंबॉलिक लैंग्वेज होती है, ठीक है। अब हमें क्या करना है English का, हमें इसका जो स्पोकन का जो इसका फॉर्म है ना, रूप है, हमें उसको सीखना, स्पोकन लैंग्वेज सीखनी है हमें, ठीक है। हमें English बोलनी है, जो बोलता है उसको समझनी है। हमने रिटन लैंग्वेज से कुछ नहीं लेना, इसमें कौन सा रूल्स लगा है, कहाँ सब्जेक्ट है, कहाँ नाउन, क्या प्रोनाउन, क्या इसका स्ट्रक्चर है, ये कंपाउंड सेंटेंस है, सिंपल है। आप इसकी सिरदर्दी मत लीजिए, इसकी सिरदर्दी तो उनको लेनी है जिनको स्पोकन लैंग्वेज ना सीखनी, English ना सीखनी है। आप मान लीजिए आप पंजाब में चले गए, दो दिन के लिए चले गए, आप दो दिन में कहना शुरू कर देते हैं <clears throat> की हाल है भाई, कित्थे गा सी, ये ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਕੀ हाल है। क्यों? आप पंजाबी इसलिए सीख जाते हैं दो दिन में ही। वहाँ आपको ग्रामर के रूल नहीं चक्कर आपके दिमाग में के रूल याद करने हैं ना, स्ट्रक्चर दिमाग में स्ट्रक्चर याद करना। अगर उसके बारे में भी स्ट्रक्चर और रूल की टेंशन उठाओगे तो वो भी नहीं सीखी जाओगी। मेन जो प्रॉब्लम है हमारी वो ये है, हम रूल्स और स्ट्रक्चर के पीछे पड़े हैं। अरे हमें उससे क्या लेना है, हमें English बोलनी है, English सीखनी है बस। अनपढ़ अंग्रेज हैं, मैं अंग्रेज की बात कर रहा हूँ, अनपढ़ जो English बोलते हैं, खूब बोलते हैं और हमारे यहाँ पढ़े लिखे नहीं बोल पाते। रीजन क्या है वो? वो ये रीजन है क्योंकि उस अंग्रेज ने कभी स्ट्रक्चर के बारे में सोची नहीं, ना उसने सोची कि इसमें रूल्स क्या हैं। उसने तो बस English बोलनी थी और उसने English बोल ली। इधर हम सोचते रहते इसने कौन सा रूल्स लगा है, कौन सा स्ट्रक्चर। आप सिरदर्दी छोड़ दीजिए, ये तो दूसरे की सिरदर्दी रहने दे, आप तो बोलिए, आम खाइए, आप तो गुठलियाँ उनको गिनने दे। तो फर्स्ट क्लास है ये, बिल्कुल बने बनाए बीस सेंटेंस हैं, इनको लिख लीजिए, घर पे एक दो बार बोलिए और अपने कॉन्फिडेंस और इंटरेस्ट को बढ़ाइए, स्पोकन लैंग्वेज पे आइए। तो I am going to read very first sentence. First sentence है, तुम अपनी शादी कब करोगे? ऐसी बातें हम पूछते रहते हैं। तो हमारा ये English का ट्रांसलेशन रहेगा, when will you get married, when will you get married. मैंने सोचा कि यह काम हो गया है। I thought this work had been done, I thought this work had been done. Has नहीं लगाना, यहाँ हैड ही रखना है। हिंदुओं में यह कहावत है या यह कहा जाता है, ऐसा कहा जाता है, तो बोलना है this is a saying among the Hindus. Among बोलना है या इन नहीं लगाना है कि हिंदुओं में यह कहावत है, this is a saying among the Hindus. मैं उससे रास्ते में मिला, I met him on the way, I met him on the way, in the way नहीं लगाएंगे कि मैं है यहाँ पे, यहाँ लगाएंगे I met him on the way. Fifth है, उसके पास रुपए नहीं थे, तो he had no money on him. ना तो यहाँ रुपीज लिखेंगे ना यहाँ विद लगाएंगे, हम बोलेंगे he had no money on him. वह अपने विरोधियों से जीत गया, he beat his opponent, he beat his opponent. बत्ती जलाओ, जैसे कैंडल का होती है, light the lamp, burn the lamp नहीं बोलना है, लाइट दी लैंप। मेरी उससे बोलचाल नहीं है, I am not on speaking terms with him. Talking नहीं लिखना यहाँ, स्पीकिंग टर्म लिखना है। अगर हमारा आपस में आना जाना नहीं है तो बोलेंगे we are not on visiting terms. वह विभिन्न नामों से पुकारा जाता है या उसको विभिन्न नामों से पुकारते हैं, तो he is called by different names, with नहीं लगाएंगे, he is called by different names. वह अव्वल दर्जे में सफ़र करता है, he travels first, he travels first, in first नहीं लगाएंगे यहाँ, ठीक है। नेक्स्ट है, मैंने उसे बैठने को कुर्सी दी, I gave him a chair to sit in, to sit in, for sitting नहीं बोलेंगे। इस पत्र में लिखा है कि तुम्हारे पिता बीमार हैं, दिस लेटर सेज या रीड्स, रिटर्न नहीं बोलेंगे यहाँ, तो this letter says that your father is ill. Next है, भोजन का क्या कहना, उन्हें तो रहने को घर भी नहीं है। Not to speak of food, they don't have any house to live in. What to speak नहीं बोलना यहाँ, नॉट टू स्पीक बोलना है। नेक्स्ट है, मुझे डर है कि वह फेल हो जाएगी, I am afraid she would fail. I have fear नहीं बोलना है, I am afraid ही बोलना है। नेक्स्ट है, डॉक्टर ने मेरी नब्ज देखी, the doctor felt my pulse, the doctor felt my pulse. Watch नहीं करना है, निशा करना है, फेल्ट करना है। उसने कभी ऐसा नहीं कहा, he said nothing of the kind, he said nothing of the kind, he said nothing of the kind, he never said नहीं बोलना है, he said nothing of the kind. खाना परोस दो, ले दी टेबल बोलते हैं, पुट दी फूड नहीं बोलना है, ले दी टेबल। यह करना ही होगा। It has to be done, it has to be done, it has to be done. वह धक्कम धक्की करता हुआ हुआ पहली पंक्ति में पहुंचा। क्या धक्कम धक्की करता हुआ हुआ पहली लाइन में पहुंच गया। तो he forced his way to the first row, he forced his way to the first row. वहां जाना मेरा काम नहीं है, वहां जाना मेरा काम नहीं है। It is no business of mine to go there, it is no business of mine to go there. ये नहीं बोलना है this is not my work to go there, बोलना है it is no business of mine to go there. तो स्टूडेंट्स, ये Indian Style English की चैनल की आपकी पहली spoken English की क्लास थी। अगर आपको ये कोर्स करना है, हर रोज़ फ्री में होगा आपका, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन है जो उसको प्रेस कर दीजिए ताकि आपको न्यू नोटिशन नोटिफिकेशन है वो मिलते रहे। Thank you, best of luck, have a nice day.